आपको बता दे कि दिवाली के तेवहार नस्दीक है और पटाखा कारोबारियों ने दिवाली के तेवहार को भुनाने के लिए अभी से पटाखों का स्टॉक करना सुरू कर दिया जब कि सरकार के शक्त आदेश हैं कि अबादी छेत्र में पटाखों का भंडारण और बिक्री नहीं होने दी जाईगी लेकिन ये पटाखा कारोबारी अवैत रूप से अबादी छेत्र में पटाखों का भंडार करके सैक्रों लोगों को जिन्दगी गाव पर लगा देती हैं आत्रेस की घनियावादी वाले शहर के बीचों बीच इस्थेद जलवा लाकुआ के बास पटाखा कोदाम के सुचना पर उपजलादिकारी नितीस कुमार ने स्रीयो राम शब्द जादव के साथ मिल कर छापा मारा जहां भारी मात्रा में पटाखे का स्टॉक मिला उपजलादिकारी नितीस कुमार ने बताया कि कुदाम में लाकों के कीमते के पटाके भरे हुए हैं अबादी वाले इलाके में इपनी बड़ी मात्रा में बारुत का होना किसे भी बल्चुर खटना को अंजाग दे सकता था वहीं जब उनके द्वारा दुकान मालिक से पटाका बंडारन और विक्री की लाइसेंस मागा गया तो उसके द्वारा जो लाइसेंस दिया गया वा काफी समय पुराना है जिसका नवी करण नहीं कराया गया उपजलादिकारी ने कारवाही करते हुए गुदाम को सीर कर दि नहीं देखा जाए तो इस कारोबार पर हर साल छापे मारी खी जाती है लेकिन कत्वर कारवाही ना होने के चलते इसके द्वारा हर साल भारी मात्रा में पताकों की बिक्री की जाती है बड़ा सवाल ही है कि छापे मारी के बाद आखिर कैसे इसके वैद प्रपतर तयार हो जाती है और बिक्री के लिए लाइसेंस मिल जाता है झाल हो जाता है झाल हो जाता है झाल हो जाता है